नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैं astrology सिखा रहा हूँ फ्रॉम द वेरी बेसिक, एकदम स्टार्ट से और एडवांस तक हम लोग जाएँगे, जहाँ से पूरे लेसन्स अगर हम लोग कर लेंगे तो कोई मतलब वो बात नहीं है, कोई शक नहीं है कि हम अच्छे ज्योतिष नहीं बन सके। तो मेरे आपसे यही अनुरोध है कि इस, इस पूरी सीरीज को स्टार्टिंग से देखें। मेरे ख्याल से पैंतीस छत्तीस के ऊपर ये सीरीज हो चुकी है, इतनी क्लासेस हो चुकी हैं, बाकी उसके आगे लेसन चल रहा है। तो पीछे मैंने ग्रहों के कारक के बारे में बताया था कि ग्रह किन किन चीजों के कारक होते हैं। कारक का मतलब यही था कि अगर उन चीजों की बात करनी हो तो उसके लिए कौन सा ग्रह देखें, धन की बात करनी हो तो कौन सा ग्रह देखें, ज्ञान की बात करनी हो तो कौन सा ग्रह देखें, संतान की बात करनी हो तो कौन सा ग्रह देखें, तो गुरु को देखें। तो यही ग्रहों के कारक थे, जिससे आपको मालूम चल जाए कि आपको अपने प्रश्न का उत्तर चाहिए तो उस प्रश्न का उत्तर चाहिए तो उसके लिए आपको मालूम चले कि दाता ग्रह कौन सा है, कौन सा ग्रह है जो ये देने वाला है, दुख देने वाला ग्रह कौन सा है, सुख देने वाला ग्रह कौन सा है, तो ये सब बुद्धि देने वाला ग्रह कौन सा है। तो ये सब चीजें मैंने आपको ग्रह के कारक के अंदर बताई। आशा है आपने सब पढ़ा होगा। आज मैं आपको ग्रहों की उच्च नीच और मूल त्रिकोण राशि वगैरह पढ़ाऊँगा, तो उससे आपको और भी अच्छा आइडिया हो जाएगा। अब ये उच्च नीच और मूल त्रिकोण राशियाँ हैं क्या, ये भी एक सोचने वाली बात है। इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये वाला। तो इसमें क्या है कि उच्च नीच, उच्च राशि मतलब उच्च मीन्स जो राशि जिसमें ग्रह उच्च का होता है, नीच मीन्स वो राशि जिसमें ग्रह नीच का होता है। अब इसका फर्क क्या होता है? फर्क ये होता है कि उच्च की राशि में जब ग्रह बैठता है तो वो ज्यादा बलशाली होता है, और नीच की राशि में जब ग्रह बैठता है तो वो कमजोर हो जाता है। हर ग्रह की दो दो राशि होती है, सूर्य चंद्रमा को छोड़ के, ये तो आप जानते ही हो। तो जिन जिन ग्रहों की दो दो राशि हैं वही वही ग्रह आपके उनकी उच्च नीच राशियाँ हैं। कोई सी राशि उच्च हो जाती है, कोई सी नीच राशि हो जाती है। किसी, ये जरूरी नहीं कि उसी ग्रह की उच्च नीच एक ही हो, उन दोनों में से एक हो, अलग अलग ग्रह की होती है। तो उच्च नीच राशि का हम पढ़ेंगे, मूल त्रिकोण राशि का पढ़ेंगे। ऐसी मूल त्रिकोण राशि होती है। मूल त्रिकोण राशि में क्या होता है कि मूल त्रिकोण राशि में आप जानते हैं कि आपके घर में अगर टू बेडरूम सेट है या थ्री बेडरूम सेट है तो आपको किसी कमरे में, अब आपके पास टू बेडरूम सेट है तो मान लीजिए कि एक बेडरूम एक राशि है, दूसरा बेडरूम दूसरी राशि है और आप हैं ग्रह, तो आपके पास दो बेडरूम है। तो कोई सा ऐसा बेडरूम जरूर होता है जहाँ बैठ को आपको ज्यादा एनर्जी मिलती है, मतलब जहाँ आपका मन करता है कि यार यहाँ बैठूं, यहाँ बैठ के काम करूं तो मेरी एफिशिएंसी अच्छी आएगी। तो वो जो कमरा होता है, वो जो राशि होती है, दैट इज कॉल्ड मूल त्रिकोण राशि। तो मूल त्रिकोण राशि में ग्रह जाके प्रसन्न होता है और उच्च राशि में जाके ग्रह बलवान होता है और नीच राशि में जाके ग्रह कमजोर हो जाता है।
अब पहले हम देखते हैं कि सूर्य की उच्च नीच और मूल त्रिकोण राशि कौन सी है, ताकि आपको मालूम पड़ जाए। तो सूर्य की उच्च राशि है मेष। सूर्य की उच्च राशि है मेष। मेष में ये उच्च का होता है और सूर्य की नीच राशि है तुला, यानी सूर्य तुला राशि में बैठेगा। सूर्य तुला राशि मीन्स ये सात नंबर राशि। ये तो आप लोगों को मैंने बता ही दिया है कि राशियों को आपको नंबर से याद रखना है। ये एक नंबर राशि है, ये दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, इसी प्रकार से टोटल मिला के बारह नंबर राशि है। तो यहाँ मैंने आपको बारह की बारह राशियां दिखा रखी हैं। तो सूर्य जब मेष राशि में बैठता है, ये मेष राशि है, एक नंबर राशि, जब इसमें बैठता है तो बहुत बलवान होता है, अच्छे फल देता है, शुभ फल देता है। सूर्य जब इस राशि में बैठता है, तुला राशि में, जो सात नंबर राशि है, तो इसके अंदर बैठने के बाद सूर्य अच्छे फल नहीं देता, या यूं कहूं कि थोड़ा अशुभ फल देता है। अब सूर्य, ये तो हुई उच्च नीच राशि। अब सूर्य की मूल त्रिकोण राशि कौन सी है? तो सूर्य की मूल त्रिकोण राशि है सिंह। वो सूर्य की अपनी राशि भी है, यानी उसको स्वयं राशि भी बोलेंगे और मूल त्रिकोण राशि भी बोलेंगे, क्योंकि वो अपनी राशि भी है सूर्य की, तो स्वयं राशि भी हो गई और मूल त्रिकोण राशि भी है। यानी सूर्य अगर सिंह राशि में बैठता है तो बहुत प्रसन्न होता है, और आपको मालूम है जब ग्रह प्रसन्न होगा तो वो अच्छे फल देगा। देखिए, ग्रह अगर उच्च की राशि में हो, मतलब उच्च की राशि मीन्स किसी अपने मित्र के घर में हो, अपने अच्छे मित्र के घर में हो, तो वो अच्छा हो जाता है, वो मतलब आपको रिजल्ट दे सकता है। एक ग्रह बहुत ही दुश्मनों से घिरा हुआ हो, दुश्मन की राशि में हो या नीच राशि में हो, तो वहां पर वो अच्छे फल नहीं दे पाए। तो इसलिए उच्च नीच राशि में ग्रह के फल देने में विविधता आती है। उच्च राशि में ग्रह अच्छे फल देता है, नीच राशि में ग्रह अशुभ फल देता है। लेकिन मूल त्रिकोण राशि में ग्रह अच्छे फल देता है, क्योंकि मूल त्रिकोण राशि में बैठ के ग्रह प्रसन्न होता है। मूल त्रिकोण राशि जैसे मैंने आपको बताई कि आपके घर में दो कमरे हैं, दोनों में से किसी एक कमरे में आपको ज्यादा एनर्जी मिलती है बैठ के, तो यही मूल त्रिकोण राशि का सबब होता है। दूसरा ग्रह आता है चंद्रमा। चंद्रमा की कौन सी राशि उच्च की राशि है? चंद्रमा उच्च की राशि, चंद्रमा की उच्च की राशि है वृषभ। वृषभ राशि जो होती है, ये राशियां लिखी हुई हैं सारी, एक दो तीन चार बारह तक। मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन, ये सारी राशि बारह नंबर तक लिखी हुई हैं। तो वृषभ राशि में चंद्रमा उच्च का होता है। अगर वृषभ राशि में चंद्रमा बैठे तो वो बहुत शुभ फल देने वाला हो, और चंद्रमा उसके विपरीत अगर वृश्चिक राशि में बैठे, वैसे तो मैं आपको बताऊं उच्च और नीच का एक फंडा स्पेशल है कि अगर वो जिस राशि में उच्च का होता है उससे सातवीं राशि में वो नीच का हो जाता है। ग्रह जिस राशि में उच्च का होता है उससे सातवीं राशि में वो नीच का होता है। तो ग्रह यहाँ चंद्रमा उच्च का दो नंबर राशि में है तो आठ नंबर राशि में चंद्रमा नीच का हो जाता है। यानी चंद्रमा अगर वृश्चिक राशि में बैठेगा तो अशुभ फल देगा, शुभ फल नहीं कर पाएगा। और चंद्रमा की मूल त्रिकोण राशि कौन सी है? इसमें एक अच्छी बात यह है कि चंद्रमा की मूल त्रिकोण राशि वही राशि है जो चंद्रमा की उच्च राशि है। तो चंद्रमा की उच्च राशि कौन सी हुई?
दो नंबर, तो चंद्रमा की मूल त्रिकोण राशि भी दो नंबर ही हो गई। अब चंद्रमा की अपनी राशि कौन सी है, ये मैंने पीछे आपको बताया है, जो लेक्चर हुए हैं पीछे, कि चंद्रमा की अपनी राशि होती है चार नंबर, कर्क राशि, वो चंद्रमा की अपनी राशि होती है। तो ये चंद्रमा की स्वयं राशि हुई, ये चंद्रमा की उच्च एवं मूल त्रिकोण राशि हुई, और ये चंद्रमा की नीच राशि। अब आते हैं हम लोग मंगल पे। मंगल को देखते हैं तो मंगल का भी यही है, मूल त्रिकोण राशि तो अभी छोड़ देते हैं, पहले तो मंगल की उच्च राशि देखते हैं। मंगल की उच्च राशि क्या है? चार नंबर। चार नंबर मीन्स, सॉरी, मंगल की नीच राशि है चार नंबर, चार नंबर मीन्स कर्क। तो मैंने आपको बताया था कि उच्च राशि में और नीच राशि में सात का डिफरेंस होगा, मतलब अगर उच्च राशि इसकी मकर है तो कर्क में ये नीच का हो जाएगा, या कर्क में अगर ये नीच राशि का है तो उच्च राशि में सातवीं राशि में ये उच्च का हो जाएगा। तो मंगल जो है मकर राशि में आता है तो वो अच्छे फल देता है, शुभ फल देता है, और इसके विपरीत मंगल जब कर्क राशि में आता है तो वो अच्छे फल नहीं देता, क्योंकि कर्क राशि में वो नीच का हो जाता है। और इसी प्रकार मंगल की मूल त्रिकोण राशि है मेष, उसकी जो अपनी राशि है एक नंबर, वो उसकी मूल त्रिकोण राशि है। तो मंगल जब मूल त्रिकोण राशि मेष में बैठता है, उसकी अपनी राशि भी है वो, मंगल की दो राशियां होती हैं, एक एक नंबर होती है, एक आठ नंबर होती है। लेकिन एक नंबर राशि में बैठ के वो ज्यादा प्रसन्न होता है, बैठ के दोनों राशियों में प्रसन्न होगा। अगर ग्रह अपनी राशि में बैठे तो अच्छा, उसको अच्छा लगता है। अपनी राशि में मीन्स कि अपने घर में बैठा हुआ है, अपने घर में बैठा हुआ है तो ग्रह अपने आप को एफिशिएंट महसूस करता है, एनर्जेटिक महसूस करता है। तो इसी प्रकार से, लेकिन किसी एक कमरे, स्पेशल कमरे में बैठा हुआ है जहां उसके सब गैजेट्स वगैरह लगे हुए हैं, टीवी वगैरह लगा हुआ है, उसके लैपटॉप वगैरह हैं, सब कुछ है वहां पे, वहां पर वो ज्यादा एनर्जेटिक महसूस करता है अपने आप को उसी घर के अंदर, तो वो मूल त्रिकोण राशि हो गई। तो इसलिए मूल त्रिकोण राशि में इतना डिफरेंस है स्वयं राशि में और मूल त्रिकोण राशि में। अब आते हैं बुध पे। बुध की जो उच्च राशि होती है वो क्या होती है? कन्या होती है। बुध की उच्च राशि कन्या होती है। बुध कन्या राशि में बैठे तो वो शुभ फल करता है। और बुध की जो नीच राशि होती है वो होती है मीन, उससे सातवीं राशि कन्या से गिनेंगे तो सातवीं राशि मीन आ जाएगी, तो मीन में वो नीच का, नीच का हो जाता है। यानी बुध जब मीन राशि में बैठता है तो वो अच्छे फल नहीं करता, अशुभ फल करता है। अब बुध की मूल त्रिकोण राशि कौन सी है? तो बुध की मूल त्रिकोण राशि तो मैंने बताया कि जो दो उसकी स्वयं राशि होती है, तीन और छह नंबर। बुध की दो राशियां होती हैं, एक मिथुन और एक कन्या। उसमें से वो कन्या राशि को ज्यादा पसंद करता है, दोनों को पसंद करता है, दोनों राशि में बैठेगा तो एफिशिएंट होगा, एनर्जेटिक होगा, लेकिन कन्या में बैठता है तो ज्यादा एनर्जेटिक होता है। इसलिए कहते हैं कि बुध की जो मूल त्रिकोण राशि है वो भी कन्या है। अब आते हैं गुरु पे, बृहस्पति। बृहस्पति के बारे में कहा जाता है कि बृहस्पति की जो उच्च राशि होती है वो कर्क होती है। कर्क राशि बृहस्पति की उच्च राशि होती है, और इससे सातवीं राशि जो दस नंबर राशि हुई, जो मकर राशि हुई, वो गुरु की नीच राशि।
अब गुरु की दो राशियाँ होती हैं। गुरु की दो राशि कौन कौन सी हैं? एक धनु है, दूसरी मीन है। तो दोनों राशि उसकी स्व राशि हो गई, दोनों राशियों में वो बहुत खुश रहेगा, अच्छा रहेगा, शुभ फल देगा। लेकिन किसी एक राशि में मैंने बताया कि ज्यादा अच्छा महसूस करता है तो वो राशि उसकी मूल त्रिकोण राशि होती है। तो गुरु की जो मूल त्रिकोण राशि है वो नौ नंबर है, धनु। धनु में वो ज्यादा प्रसन्न होता है। तो इसके बाद चलते हैं शुक्र। शुक्र में, शुक्र की जो उच्च राशि होती है वो होती है मीन। शुक्र मीन राशि में उच्च का होता है और शुक्र कन्या राशि में नीच का जाता है। यानी मीन से छठा सातवें नंबर की राशि जो होगी वो उसमें शुक्र नीच का हो जाएगा। शुक्र की दो राशियाँ होती हैं, स्व राशि जिसे कहते हैं, एक तो होती है दो नंबर वृषभ, एक होती है सात नंबर तुला। दो राशि शुक्र की होती हैं। दोनों राशियाँ उस, उसके लिए अच्छी हैं क्योंकि उसकी अपनी राशि है, अपनी राशि में बैठता है तो अच्छा महसूस करता है। लेकिन अगर वो तुला राशि में बैठता है तो ज्यादा प्रसन्न महसूस करता है क्योंकि तुला उसकी मूल त्रिकोण राशि भी कहलाती है। तो तुला उसकी मूल त्रिकोण राशि। अब आते हैं शनि पे। शनि की नीच राशि जो होती है वो मेष होती है। शनि और सूर्य में उल्टा है, जो सूर्य की उच्च होती है वो शनि की नीच होती है और जो सूर्य की नीच राशि होती है वो शनि की उच्च राशि। तो शनि की जो नीच राशि होती है वो एक नंबर और सातवां नंबर वहाँ से गिनेंगे तो सात नंबर राशि शनि की उच्च राशि होती है। अब शनि की मूल त्रिकोण राशि कौन सी है? तो शनि की दो राशियाँ हैं, एक दस नंबर है मकर है, एक ग्यारह नंबर है कुंभ राशि है। तो इन दो में से एक राशि उसकी मूल त्रिकोण राशि होगी जिसमें बैठ के वो ज्यादा प्रसन्न महसूस होगा, तो मूल त्रिकोण राशि उसकी कुंभ होती है, कुंभ उसकी मूल त्रिकोण राशि। राहु, राहु केतु के बारे में काफी थोड़ा अलग अलग चीजें अलग अलग उसमें कही गई हैं, लोगों के विद्वानों के अलग अलग मत हैं, लेकिन हम मानते हैं कि जो बृहत पाराशर होरा शास्त्र है वो सभी ग्रंथों में सर्वश्रेष्ठ है और उसके अनुसार जो राहु केतु की राशि उच्च की या नीच की बताई गई है वही आपको बताई जा रही है जो उसके दशा अनुसार फल के अंदर दिया हुआ है। राहु केतु के उच्च राशि नीच राशि कहीं मेंशन नहीं होती, लेकिन जहां दशा अध्याय है वहाँ बृहत पाराशर होरा शास्त्र में राहु केतु की उच्च और नीच राशि का वर्णन प्राप्त होता है, जो इस प्रकार से है। राहु की उच्च राशि होती है वृषभ और नीच राशि होती है वृश्चिक। चंद्रमा वाला राहु की उच्च राशि होती है वृषभ, नीच राशि होती है वृश्चिक और राहु की मूल त्रिकोण राशि होती है मिथुन। तो ये राहु की राशियाँ हैं। अगर आप राहु की उच्च नीच और मूल त्रिकोण राशि भी ना लें प्रेडिक्शन करते वक्त तो ऐसा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन फिर भी क्योंकि ये वर्णित है और वर्णित है तो मैं इसलिए आपको बता रहा हूं कि राहु की जो उच्च राशि होती है वो वृषभ होती है, नीच राशि वृश्चिक होती है और राहु की मूल त्रिकोण राशि मिथुन। केतु, राहु केतु का उल्टा है। केतु की वृषभ राशि में केतु नीच का हो जाता है और वृश्चिक राशि में केतु उच्च का हो जाता है। राहु की जहां मैंने आपको बताई कि राहु का जो उच्च नीच राशि है वो चंद्रमा की तरह है, ऐसी राहु और केतु का उल्टा हो जाता है। केतु की नीच राशि वृषभ बन जाती है तो उससे सातवीं राशि, आठ नंबर राशि केतु की उच्च राशि हो जाती है। और केतु की जो मूल त्रिकोण राशि होती है वो धनु है। तो ये राहु केतु की राशियों का वर्णन है जो बृहद पाराशर होरा शास्त्र में है, उसके हिसाब से मैंने आपको बताया है। तो इनको आप ध्यान रख लीजिए, और अगर ना भी आपको ध्यान रहे इसकी उच्च नीच राशियां तो भी कोई खास बात नहीं है, क्योंकि राहु केतु के फल जो हैं वो और बहुत अधिक बातों पर निर्भर करते हैं। अगर वो बात आपको ध्यान रहती है तो उससे राहु केतु की प्रेडिक्शन करने में बहुत आपको आसानी। तो आशा करता हूं कि ये उच्च नीच राशि, मूल त्रिकोण राशि का आपको सब चीज समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा एक सूचना देना चाहता हूं कि हम लोग बेसिक से एडवांस astrology तक का एक कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं, वो जल्दी शुरू होने वाला है, तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं अपने आप को एनरोल करा सकते हैं। इसके अलावा एक इफेक्टिव मैच मेकिंग, क्योंकि हम लोग कुंडली मिलान का भी कोर्स करने जा रहे हैं कि कैसे कुंडली मिलान करते हैं, क्या उसका सही तरीका है कुंडली मिलान करने का, एक शॉर्ट टर्म कोर्स है, उसको भी चाहें तो वो ज्वाइन कर सकते हैं। और कुंडली एनालिसिस तो हमारे यहाँ होती है, कोई कुंडली दिखाना चाहे तो कुंडली भी दिखा सकते हैं। धन्यवाद, जय श्री कृष्ण।